हाईगे सबस्वागे थे तो न्यूट्रिगोड चैनल पे आज मैं आपको बताऊंगे टॉप फाइफ फोन जोंको आप ले सकते हैं 10-15 रुपी के रेंज में इस महिने ये हमारी सबसे पॉपुलर लिस्ट होती है और सबसे मुश्किल होता है इसके अंदर रांकिंग देना और मुझे लगता है आप ये बात मानोंगे कि इस लिस्ट में रांक देना किस फोन को किस पॉजिशन पर रखना है ये बहुत ही मुश्किल काम है वैसे साथ ही मैंने आप लोगों के लिए एक और लिस्ट बनाई हुई है बेस्ट फोन अंडर 10,000 रुपे की रेंज में उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ ही चैनल को जुरूर सबस्क्राइब करें ताकि आप आगे आने वाली लिस्ट को मिस्ट ना करें तो चलिए फटफट से लिस्ट को शुरू करते हैं सबसे पहले में आपको बताती हूँ पांचवी पूजिशन पर कौन सा फोन है फिफ्थ पूजिशन पर आता है हमारे पास एक बढ़िया सेलफी कैमरे वाला डिवाइस जिन लोगों को बढ़िया सेलफी इस लेनी है उनके लिए इस रेंज में ये दिवाइस हमारा बेस्ट रहेगा ये डिवाइस हमारा ओपो का के वान इसका जो हमारा सेलफी कैमरा वो आप देख सकते हैं पच्शे मेड़ो पिक्सल का सेलफी कैमरा है और पिक्स बहुत भड़ी आती है हर मोड में आप देख सकते हैं नॉमल मोड ब्यूटी मोड पोट्रेट मोड हर मोड में पिक्स आपके भड़ी आएंगी साथ में बैक में हमें मिलता है solar plus 2 megapixel का camera, उसके samples भी आपके सामनी हैं, cameras हमाई काफी अच्छे मिल जाते हैं, साथ में इस device के अंदर हमें मिलता है 6.41 inch का emulet display, FHD plus resolution के साथ, display हमारा bright है, colorful है, आप इसके अंदर games, videos बहुत अच्छे से enjoy करेंगी, और उसके साथ, यह हमारा सबसे सस्ता device बन जाता है, जिसके अंदर आपको in-display fingerprint scanner मिलता है, तो आप इस device को काफी stylish तरीके से unlock भी कर सकते हैं, तो display-wise तो device हमारा बढ़िया हो गया, इसके बाद इसके अंदर हमें मिलता है, Snapdragon 660 का processor, जो कि आपको अच्छी performance देदेगा, मैंने इस device का display test, gaming review, काफी सारी videos और बनाये हुए, जो कि आपको मेरे testing channel पर मिल जाएंगी, उसके साथ हमें इस device के अंदर 36 mAh की battery मिलती है, और वैसे fast charger नहीं मिलता, साथ ही इसके back case आपको box के अंदर ही मिल जाएंदा है, और screen guard भी device के लगा हुआ है, डिवाइस के अंदर कमी यही आजाती है कि एक तो हमें fast charger नहीं मिलता, और दूसरी चीज के इसके अंदर हमें plastic body मिलती है, अब अगर मैं इस device के price की बात करूँ तो यह हमारा 15,000 पर के device है, इसका खरीतने का link नीचे description में मैंने दिया हुआ है, बाकी देखा जाए तो यह एक बड़िया option है 15,000 पर के budget में, अगर आपको एक बड़िया selfie camera वाला device चाहिए, जिसके आपको performance भी ठीक मिल चाहिए, और बड़िया display मिले इन display fingerprint scanner के साथ, चौथी position पर आता है हमारे पास इस range का best gaming device, मतलब अगर आपका purpose है सिर्फ gaming तो आपके लिए यह device best रहेगा, device है हमारा honor play, इस device के अंदर हमें बहुती जबरदस processor मिलता है, Kirin 970 का, उसके साथ GPU turbo मिलता है, तो gaming experience आपको सबसे ultimate मिलेगा इस range का, उसके साथ आपको 315MP मिलती है, साथ वे fast charger भी box के अंदर ही मिलता है, इसका PUBG test में नहीं किया हुआ है, जो कि कि आप देख सकते हैं मेरी TNG gaming channel पे, साथ में हम इस device के तो unimetal body मिलती है, तो hold करने वे device आपको काफी solid लगेगा, और sober looking device से blue color में देखने में काफी सही लगता है, उसके साथ FHD plus display मिलता है, हमें 6.3 inch का notch डिस्पले है, bright colorful display है, गेम को आप अच्छे से देख के enjoy कर सकते हैं, साथ ही अगर हम camera की बात करें, तो solar press 2 का dual camera set बाक में मिलता है, और solar megapixel का selfie camera फ्रेंट में मिलता है, actual में Huawei और Honor के cameras भी हमारे काफी सही होते हैं, इंके अदर detailing अच्छी मिलती है हमें, और selfies भी आप देख सकते हैं, आप हर board में selfies ले सकते हैं, selfies भी काफी अच्छी आती है इसके cameras की, overall देखा जाए तो यह हमारा एक powerful device बन जाता है, जिन लोगों को game खेलने के लिए device चाहिए, जिसमें अच्छी जबर्दस gaming वो कर सके, तो यह बड़ियो option है 15,000 रुपे के budget में, इसके तरह कमी यही आजाती है कि battery backup हमें इतना जबर्दस नहीं मिलता, जैसे कि processor काफी ज़ादा strong है, powerful processor है तो वो battery को थोड़ा consume ज़ादा करता है, तो अगर आप gaming ज़ादा करेंगे तो आपको शाम को चाहर्ज करना पड़ेगा, बाकी देखा जाए तो यह काफी बड़ी option है gaming के हिसाब से, इस device का 4GB RAM, आपको 15,000 बे में मिल जाएगा, इसका भी खरीद निकलें, मीची description में मैंने दिया हुआ है, अब तीसरी position पर आता है हमारे वैस इस range का सबसे stylish device, सबसे premium looking device, इसकी look सबसे बढ़िया है, ऐसी look किसी और device की अभी तक नहीं है, और साथ ही इस device के अंदर आपको performance भी अच्छी मिल जाती है, device है हमारा काफी लोगों का फेवरिट Honor 8X, सबसे पहले इसकी look पर नज़र डालते हैं, और वैसे इसका जो red color है वो बहुत ही killer है, device के finish look बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही awesome finish आती है इसके अंदर, होल्ड करा हुआ हाथ में यह बहुत ही प्यारा लगता है, एकदम premium looking device है हमारा इस budget का, और SNE किसे look ही हमें मिलती है, हमें इसके अंदर प्रसेंसर भी Kirin 710 का मिलता है, उसके साथ GPU Turbo मिलता है, तो आपको अच्छी gaming performance मिल जाएगी, आप इस device को easily use कर सकते हैं, smooth performance मिलेगी आपको, साथ में इस device के अंदर, हमें 6.5 inch का Full HD Plus display मिलता है, तो display-wise भी आप device को अच्छी से enjoy करेंगे, और उसके साथ आपको 3750 mAh की battery मिलती है, हाला कि इसके साथ हमें fast charging नहीं मिलता, लेकिन dedicated slot मिलता है, तो आप अपने दो SIM card के बाद अपने अपने दो SIM card के बाद एक memory card भी आप से इसके अंदर लगा सकते हैं, इसके camera setup की बायत करें तो इसके अंदर हमें 20-2MP dual camera setup back मिलता है, इसके samples आप दिख सकते हैं, बढ़िया पिक्स आती है इस device के अंदर हमारी, इसके साथ हमें 16MP selfie camera मिलता है, उसके पिक्स पे हमारी काफी अच्छी है, दोनों ही front and back camera बढ़िया है, सब कुछ देखा जा तो device के बढ़िया है, प्रीमियम लुक के साथ, यह device भी हमारा 14,000 पे का, इसका खरीदने का link नीचे description में मैंने दिया हुआ है, और मेरी माने तो इसके red color के लिए जाए, शो off करने में और बढ़िया लगेगा, डिटेल में इसके features को जानने के लिए आप इसकी unboxing देख सकते हैं, जिसका link मैंने नीचे description में दिया हुआ है, अब दूसरी position पे हमारे पस tie है, हमारे पस दो devices आते हैं, जिसमें से एक तो device है, वो हमारा value for many device है, मताँ उसके अंदर जो fast charging मिल रही है, woke charging जो हमें दी गई है Realme की तरफ से वो बहुत ही बढ़िया है, उसके लिए Realme को thumbs up देती हुमें, और device है हमारा Realme 3 Pro, device के अंदर हमें 4045 mAh की बड़ी battery मिलती है, और उसके साथ जो woke charging दी है, वो बहुत ही मस्यतार है, आप device को फटा-फट से charge कर सकते है, मताब यह चीज़ बहुत अच्छी लगी मुझे इस device की, उसके साथ इस device के अंदर हमें Snapdragon 710 का processor मिलता है, जोगी के आपको काफी अच्छी performance दे देगा, इसका gaming review मैंने किया हुआ है, आप देख सते हैं, इसका gaming comparison भी मैंने किया हुआ है, Redmi Note 7 Pro के साथ, उसके लिए बहुत request आई थी, तो मैंने फटा-फट से वो video बना दिया था, उसके बाद आपको इसके अंदर 6.3 इंच का Full HD Plus display मिलता है, डिस्प्ले वाइस भी आप इस device को अच्छे से enjoy करेंगे, साथ ही इस device के अंदर हमें 16MP 16MP dual camera setup back में मिलता है, 25MP selfie camera front में, अब जो इसका back camera है वो काफी लोग कहते हैं OnePlus वाला मिल रहा है, जो हमें इसके अंदर आपको Sony IMX 519 sensor मिलता है OnePlus 60 वाला, तो वो वाला sensor मिल रहा है जो OnePlus का पुराने फोन में था, पिक्स आप देख सकते हैं, आपके सामने ही है, और इसके साथ जो selfie camera है वो हमारा 25MP का है, और उसके पिक्स पे हमारी काफी सही आ जाती है, देवाइस के अंदर लुक हमें अच्छी मिल जाती है, मैंने इसके दो कलर्स की unboxing एक साथ करी थी, दो वेरेंट्स की एक साथ करी थी, तो एक उसमें से मैं पस ब्लू कलर में था, एक हमारे पस ग्रे कलर में था, दोनों ही कलर्स देखने में काफी सही लगते हैं, मेरे साथ से ब्लू कलर के लिए जाएं, मुझा जादा बड़िया नजर आता है देखने में, और प्लासिक बड़ी मिलती है, हाला कि यह एक नेगड़े पॉइंट है दिवाइस का, वो चाइनीज फोन नहीं लेना चाहती है, तो उनके लिए सामसंग के तरफ से बड़िया डिवाइस आता है, जो कि एक बैटरी बीस्ट है, और साथ ही आपको वो सबसे सबसे डिवाइस है, जिसमें आपको ट्रिपल क्यामरा मिल रहा है, तो डिवाइस है हमारा, सामसंग का M30, सबसे पहले इसके ट्रिपल क्यामरा पे ही नज़र डाल लेते है, इसका जो ट्रिपल क्यामरा इसमें से में क्यामरे हमारा 13 Megapixel का, 5 Megapixel का Wide Angle, और उसके साथ आपको मिलता है 5 Megapixel का Depth Sensor, तो आप अपनी हर एक टाइप के पिक ले सकते हैं, वाइड एंगल में क्रेटिव पिक ले सकते हैं, गृफ फोटोग्राफ्स ले सकते हैं, मतला आपकी बढ़िया फोटोग्राफ्स आजएंगे इस डिवाइस के साथ, साथ में 16 Megapixel का Selfie Camera है, वो भी हमारी काफी अच्छे पिक्स ले लेता है, उसके साथ इस डिवाइस में हमें Super Emulet Display मिलता है, 6.4 इंच का Full HD Plus Resolution के साथ, वो भी हमें Infinity-U Notch में मिलता है, तो आप इसके डिस्प्ले को बहुत अच्छी से enjoy करेंगी, गेंस, वीडियो, हर एक चीज में, अब प्रफॉर्मस वाइस पे डिवाइस हमारा ठीक है, इसके अदर वैसे तो कहने को हमारा प्रोसेसर कम है, 7904 का प्रोसेसर मिलता है हमें Samsung Exynos का, लेकिन आप इसके पबजी को HD graphics के हाई फ्रेमरेट पे चला सकते हैं, यही सेम सेटिंग्स पे आपको रेकमेंडेड है, रेडमी के अंदर भी, रेडमी के नोट 7 Pro में, और रियल्मी के 3 Pro में, तो सेम सेटिंग्स आपको इस ही में मिल जाती, उसके बाद 5000 MHz की बड़ी बैटरी मिलती है, बढ़िया बैक्टरी बैकप मिलता है, मैंने इसका ड्रेन टेस्ट किया था, रियो लाइफ ड्रेन टेस्ट मजा आगया था इस दिवाइस को यूस करने में, 15 Watt का फास्ट चाजर भी बॉक्स के अंदर ही मिलता है, तो आप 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 आराम से यूस कर सते हैं, अपिना किसी दिक्कत के, साथ में इस दिवाइस के अंदर हमें प्लास्टिक बॉडी मिलती है, जो कि वैसे तो ग्रेडियंट डिजाइन में लुकवाइस देखने में बढ़िया लगती है, लेकिन प्लास्टिक है तो यह के नेगडिव पॉइंट इस दिवाइस का, बाकि ओवरॉल यह दिवाइस हमारा बहुत ही बड़िया डिवाइस है, सामसंग की तरज से 15,000 रुपे के बजट में, इसका खरीदने का लिंक में ने दिया हुआ है, साथ ही आप इसकी सारी टेस्टिंग दे सकते मेरे चैनल पे, चैनल के लिंक में दिये हुए. अब पहली पुजिशन पर आता है हमारे पस इस रेंज का कम्प्लीट डिवाइस, चाहे आप इस device की performance देखें, चाहे आप इस device का camera देखें, चाहे आप इस device की look देखें आपको सब कुछ बढ़िया मिलता है इस device के अंदर और device है हमारा Redmi का Note 7 Pro सबसे पहले इस device की camera की ही बात कर लेते हैं, बैक में camera मिलता है 48 प्लस 5 megapixel का उसके अंदर आपको जो आज की डेट में हमारा OnePlus 7 Pro आया है, 50,000 पर डिवाइस, जिसमें आपको Sony का AMX 586 sensor मिलता है, वो sensor आपको 14,000 पर डिवाइस पर मिल रहा है, तो सोची आपकी क्या बढ़िया कमाल की पिक्स आए लगी, बहुत ही जबरतास पिक्स आती है हमारी इस device के अं आपको PUBG review देख सते हैं, आप इसका gaming comparison देख सते हैं, बढ़िया performance मिलती है हम इस device के अंदर, साथ ही इस के अंदर हमें 4000 mAh की battery मिलती है, और यह device हमारा Quick Charge 4 को support करता है, लेकिन कमी ही आ जाते है कि fast charger हमें बॉक्स के अंदर नहीं मिलता, हाला कि एक MIA का fast charger है 500 रुपे का, अग और डिवाइस के अंदर हमें premium glass body मिलती है, बढ़िया लगता है, स्टाइलिश लगता है device हमें होल्ड करने में, यूस करने में, वेपस इसका black color है, तो इसमें इतना नजन नहीं आता, इसका gradient shade नहीं आता, लेकिन आपकी इस और कलर के लिए जाएंगे तो आपको बढ़िया इसमें look मिल जाएगी, साथ ही splash proof है, तो हल्का-फुल्का पानी गिर गया तो उसमें भी दिक्कत नहीं आई, overall देखा जाए तो यह हमारा complete device है, करके आपको 4GB RAM, 14GB और विरेंट सिफ 14,000 पे में मिल जाएगा, उसके बद कमी इस device के अंदर या जाते है, हमें इसके अंदर hybrid slot मिलता है, dedicated slot नहीं मिलता और उसके साथ हमें flash sale में यह device अविलेबल होता है, और साथ ही fast charger नहीं मिलता, इसके इलावा, actual में device के अंदर कोई दिक्कत नहीं, मज़े से इसको use कर सकते हैं, so guys, यह थी हमारी list, I hope आपको मेरी list प्रसंद आई होगी, मैं जल्ब आपिस आउँग करना और सब्सक्राइब करने के बाद बलाकिंग को प्रस करना ना भूले